यह गर्व का विषय है कि कोरोना महामारी से निपटने के लिए वैक्सीन बनाने का काम हमारे वैज्ञानिक, हमारी कंपनियां प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व और मार्गदर्शन में जल्दी पूरा करेंगी, इसकी संभावना है। आज माननीय प्रधानमंत्री जी ने सभी मुख्यमंत्रियों की एक बैठक ली, विशेष रूप से इसलिए कि जब वैक्सीन बन के आ जाए तो तत्काल वैक्सीनेशन का काम, टीकाकरण का काम हम सभी राज्यों में अपनी जनता के लिए कर सकें। मध्य प्रदेश का जहां तक सवाल है, हमारी पूरी तैयारी है। हमने कोल्ड चेन स्पेस, वैक्सीन परिवहन, नवीन कोल्ड चेन फोकल पॉइंट का विस्तार, कोल्ड चेन उपकरण condemnation, dry store, cold chain store की मॉनिटरिंग और हमारे जो वैक्सीन टीकाकरण करने वाले जो हमारे कार्यकर्ता रहेंगे, स्वास्थ्य कार्यकर्ता, उनकी ट्रेनिंग, इसका काम व्यापक पैमाने पर प्रारंभ कर दिया है। हमने राज्य स्तर पर इसके लिए संचालन समिति भी बना ली है, जो मुख्य सचिव के अध्यक्षता में काम करेगी और उसके साथ साथ जिला स्तर पर टास्क फोर्स बन गई है, ब्लॉक स्तर पर भी हम टास्क फोर्स बना रहे हैं। हम टीकाकरण के इस काम में समाज को भी पूरी तरह से इन्वॉल्व करेंगे। एनजीओज, हमारे युवा संगठन, एनसीसी, एनएसएस के कार्यकर्ता और बाकी स्वयंसेवी संगठनों का भी साथ लेंगे, सहयोग लेंगे। जहां तक मध्य प्रदेश का सवाल है, हमारी तैयारी पूरी है। वैक्सीन आने पर प्राथमिकता क्या रहेगी लगाने की, उसकी तैयारी भारत सरकार सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ, सभी राज्य सरकारों के साथ मिलकर तय करेगी। और जैसे ही वैक्सीन आएगी, मध्य प्रदेश में बिना किसी विलंब के तत्परता के साथ टीकाकरण का काम प्रारंभ हो जाएगा। मैं प्रदेशवासी सभी बहनों और भाइयों से और बेटे बेटियों से निवेदन करना चाहता हूं कि विश्वास है कि जल्दी वैक्सीन आएगी, तेजी से उस दिशा में काम चल रहा है। लेकिन वैक्सीन का मतलब यह नहीं है कि हम ढिलाई बरतना शुरू कर दें। वैक्सीन आने पर भी कोरोना संक्रमण रोकने के लिए मास्क लगाना, 2 गज की दूरी बनाए रखना और साबुन से बार बार हाथ धोना, ये बहुत जरूरी है। और मैं सभी स्वयंसेवी संगठनों से और समाज सेवी कार्यकर्ताओं से कहना चाहता हूं कि मैं स्वयं भी कई जगह मास्क वितरित करने का काम कर रहा हूं। अगर कोई बिना मास्क के दिखता है तो मेरी कोशिश होती है कि मैं उसे समझाऊं, लेकिन अकेला मैं नहीं कर सकता। आप सबको इस अभियान में जुटना है। आप स्वयं भी मास्क लगाएं और बिना मास्क के अगर कोई दिखाई दे तो आपकी ड्यूटी आप उसे समझाएं और मास्क लगवाएं, क्योंकि सावधानी में ही सुरक्षा है। इसलिए जब तक दवाई नहीं तब तक ढिलाई नहीं।